आज बन रही है बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी paneer Butter Masala. और सबसे अच्छी बात यह है, इसे बहुत कम समय में हम झटपट से बनाकर तैयार करेंगे, फिर भी ये बहुत मज़ेदार बनेगी। तो सबसे पहले एक मिक्सी के जार में मैंने तीन टमाटर रफली कट करके डाल दिए हैं। थोड़े से इसमें हरे धनिए के डंठल डाल देंगे। साथ में दो हरी मिर्च भी इसमें कट करके डालेंगे। हरे धनिए के डंठल डालने से ना इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। दो इंच अदरक डाल दें, चार पाँच लहसुन की कलियाँ डालें। अब यहाँ मैंने आठ दस काजू को पानी में अच्छे से भिगो दिया था, गर्म पानी में भिगोया था तो ये जल्दी फूल गए हैं और काजू को ना इसमें डाल देंगे। अब यहाँ आधा चम्मच इसमें साबुत जीरा डाल दें, थोड़ा सा इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें और आधा चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल दें। अच्छी तरीके से इसे हमें पीस कर तैयार कर लेना है। काजू डालने से ना ग्रेवी बहुत ही क्रीमी बनती है, इसलिए काजू ज़रूर डालिएगा। तो जब आप इसे पीस लेंगे तो इस तरीके का पेस्ट आपको मिल जाएगा। अब गैस पर रख दीजिए एक पैन और इसमें डालिए थोड़ा बटर। अब बटर जब मेल्ट हो जाए ना तो आप इसमें paneer के क्यूब्स डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने 300 ग्राम paneer बड़े बड़े क्यूब्स में कट करके डाल दिया है। इसमें थोड़ा सा नमक, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर बिल्कुल नाम मात्र के लिए डाला है, लगभग दो पिंच के करीब। अब आपको paneer को ना थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है, मतलब paneer को ना हल्का सा भून लेंगे इस तरह, तो मसालेदार ये बटरी फ्लेवर paneer तैयार हो जाएगा, जो कि ना इस सब्जी में बहुत अच्छा लगता है। अब paneer को अलग निकाल दें। गैस पर फिर से कोई कढ़ाई या पैन रखें और इसमें थोड़ा बटर डाल दें।
Paneer Butter Masala बना रहे हैं तो बटर का ही इस्तेमाल आपको करना है।
अब इसमें आधा चम्मच साबुत जीरा डाल दें, एक तेज पत्ता डालें और साथ में इसमें एक बड़ी काली इलायची डाल दी है और ये हम डाल देंगे चार लौंग, दो काली मिर्च, दो हरी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा। खड़े मसालों को इसमें अच्छे से भून लेंगे। ये खड़े मसाले डालने से ना सब्जी में बहुत अच्छी खुशबू और टेस्ट आएगा। एक चौथाई चम्मच इसमें हींग डाल दें और हींग को भी ना आप भून लीजिए।
अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो दो बड़े साइज़ के प्याज को ना बहुत ही बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया है और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर थोड़ा भूनेंगे। तो इसे लगातार चलाते हुए आपको भून लेना है। आपको ना यहाँ पर प्याज का पेस्ट नहीं डालना है, इसी तरह प्याज को बारीक कट करके डालना है। तो ये देखिए प्याज का कलर जो है वो चेंज हो चुका है, प्याज काफ़ी हद तक भुन चुका है। तो अब डाल दीजिए इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल दें गरम मसाला, नमक डाल दें स्वाद अनुसार, आधा चम्मच डाल दें इसमें लाल मिर्च पाउडर और साथ में ना थोड़ा पानी डालें ताकि से मसाले जो है वो जले नहीं और पानी ध्यान रखिएगा गरम डालिएगा। अब आप मसालों को प्याज के साथ में अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर मसाले और प्याज भुन चुके हैं, ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो जो टमाटर वाला पेस्ट हमने बना के रखा था वो हमें इसके अंदर डाल देना है। थोड़ा सा पेस्ट मिक्सी के जार में लगा रह गया था तो उसमें पानी डालकर वो भी डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से इसे हमें मिक्स करना है और बहुत अच्छे से लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना है। तो जितने अच्छे से मसाला पकेगा सब्ज़ी उतनी टेस्टी बनेगी। तो मैंने बहुत अच्छे से इस मसाले को पका लिया है। अब जो paneer हमने तैयार करके रखा है वो इसके अंदर डाल देना है। साथ में एक चम्मच भुनी हुई क्रश की हुई कसूरी मेथी डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच फ्रेश मलाई और बहुत अच्छे से इसे हमें मिक्स कर देना है।
अगर आपने घर में इस तरीके से ये सब्ज़ी एक बार बना ली ना तो आपको इतनी टेस्टी लगेगी कि इसके आगे रेस्टोरेंट और होटल वाली paneer Butter Masala भी आपको फीकी लगेगी। तो बस अब इसमें डाल दीजिए थोड़ा गर्म पानी और अच्छे से मिक्स कीजिए। इसे बहुत ज़्यादा पतला बिल्कुल नहीं करना है। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक होने दें। और ये देखिए बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी सब्जी है तैयार। अब ना मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच चीनी डाल दी है। इसे डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन ये थोड़ी सी चीनी डालने से ना इसका टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। अच्छी तरह मिक्स करें, एक मिनट के लिए और पकाएं, उसके बाद फ्लेम ऑफ करें और सब्जी को सर्व करें। तो ये Paneer Butter Masala, इसे आप राइस, चपाती, नान, पूरी किसी के भी साथ एंजॉय करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस रेसिपी को आप भी अपने घर ज़रूर बनाएं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।